आप मुर्गों की लड़ाई देख सकते हैं दोस्तों। ये दो मुर्गे, एक ब्लैक और वाइट, दोनों एक दूसरे से लड़ रहे थे, लेकिन जब हमने वीडियो बनाना स्टार्ट किया तो ये लड़ना ही बंद कर दिए। ऐसा क्यों हुआ ये हमको भी पता नहीं है। शायद ये लोग हमसे डरते हैं या फिर इनको ऐसा लगता होगा कि अगर हमारा वीडियो बन गया तो वायरल हो जाएगा और पब्लिक हमको देख लेगी। इनके खाने का स्टाइल आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छे तरीके से जो चूज़े हैं वो दाना चुग रहे हैं और अभी बहुत छोटे-छोटे हैं दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, दो असीले हैं, वो मेहनत करके चारा ढूंढ रही हैं खुद के लिए और काफ़ी अच्छे तरीके से मेहनत कर रही हैं वो।
हेलो गुड मॉर्निंग, आपको फिर।
हम नमस्कार दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे, अपने फैमिली के साथ होंगे और काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस नए वीडियो में मैं आपको हमारी मुर्गियों को दिखाऊंगा कि आज हमारी मुर्गियां किस तरीके से खाना खा रही हैं और दाना चुग रही हैं दोस्तों, क्योंकि उसमें चूजे भी शामिल हैं दोस्तों, वो भी बहुत ज़्यादा खुश है आज। इनके खाने का स्टाइल आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छे तरीके से जो चूज़े हैं वो दाना चुग रही हैं और अभी बहुत छोटे-छोटे हैं दोस्तों, आपको दिख रहा होगा। और देख सकते हैं हमारा बिग असील कैसे देख रहा है, उसको ऐसा लग रहा होगा कि हमको खाने नहीं दे रही हैं जो ये उसकी मम्मी है दोस्तों, इन सब की मम्मी है, इन सब चूज़ों की, वो बहुत ज़्यादा तेज़ है दोस्तों। आप देख सकते हैं पंख को फैला रही है, उसको ऐसा लगता है कि वो मेरे बच्चों को कुछ कर ना दे, उसको डर लग रहा है दोस्तों, इसीलिए वो इसको भगा रही है। वो देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी सुंदर दिख रही हैं सारी मुर्गियां और शायद इन-, इनमें मुर्गे भी हैं, कुछ मुर्गे और कुछ मुर्गियां हैं, हम पहचान नहीं पा रहे हैं क्योंकि अभी बहुत छोटे-छोटे हैं वो। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये दोनों असील काफ़ी सुंदर और शायद अभी भूखे हैं वो। हम आपको दाना डालकर दिखाएंगे और देखते हैं वो किस तरीके से दाना खाती हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये सारी मुर्गियां मेरे पास आ रही हैं क्योंकि दोस्तों मैं रखा हूं इनके लिए दाना और ये दाना खाने के लिए मेरे पास आ रही है, लेकिन इनको हम अभी नहीं देंगे हमको, क्योंकि इनको पास में लाना है और बहुत ज़्यादा, अ, वेट कराना है दोस्तों, इसीलिए हम इनको अभी वेट कराएंगे। इंतज़ार करने का मज़ा ही अलग है दोस्तों, इंतज़ार करने के बाद खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो इनको सबसे पहले हम इंतज़ार कराएंगे और उसके बाद हम इनको खाने के लिए देंगे दोस्तों। आज मौसम थोड़ा सा ख़राब है दोस्तों, आप देख सकते हैं मौसम थोड़ा सा ख़राब है और सारी मुर्गियां अभी हमारे farm के बाहर हैं। और फ़िलहाल ये आप देख सकते हैं ये मेरे पास आ गई और बिल्कुल भी नहीं डर रही है। इसको खाने के लिए इतना ज़्यादा चाहिए कि वो दिन भर भी दे दो उसके लिए कम ही है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये है रेड वाली मुर्गी और ये बहुत बड़ी होगी अभी, अब ये छोटी सी है। आप देख सकते हैं मेरे पास आ रही है, इसको बिल्कुल भी डर नहीं लगता दोस्तों। और ये जो दो असील हैं, एक मुर्गी है और एक मुर्गा है, इनको भी बिल्कुल भी डर नहीं लगता। और ये देख सकते हैं आप बिल्कुल इस तरीके से खा रही हैं कि हमारा ही है। हाँ, और दोस्तों इनका ही है ना, लेकिन मैं इनको वेट कराना चाहता था, लेकिन दोस्तों इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई इनको इंतज़ार करवाए। आप देख सकते हैं कहीं हमको कुछ कर ना दे करके देख रही थी। सारी मुर्गियां बहुत ही चाव के साथ, बहुत ही इंटरेस्ट के साथ खाना खा रही हैं। इनके लिए बहुत ज़्यादा आज खुशी का दिन है और आज मौसम भी थोड़ा ख़राब है दोस्तों। आप देख सकते हैं आज मौसम भी ख़राब है और फिर भी इनको अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और इनमें आप देख सकते हैं ये छोटे-छोटे बच्चों को भी बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है इस चीज़ को खाने में। ये दोस्तों ये चावल का छोटा-छोटा टुकड़ा जो बचता है ना, वो वही है। तो आप देख सकते हैं ये सारी मुर्गियाँ बहुत ही चाव के साथ, बहुत ही इंटरेस्ट के साथ अपना खाना खा रही हैं। और आज बहुत ही अच्छा दिन है इनके लिए। काफ़ी इंटरेस्ट के साथ सारी मुर्गियाँ बड़े प्रेम के साथ खाना खा रही हैं और कुछ मुर्गियाँ एक दूसरे के साथ लड़ भी रही हैं। देख सकते हैं वो जो मम्मी है उन सब चूज़ों की, वो बहुत ज़्यादा तेज़ है दोस्तों, और इन सबको भगा रही है वो कि तुम यहाँ पर मत आओ, क्योंकि ये हमारे लिए है, पर्सनली हमारे लिए है, तो हम हम ही खाएंगे। लेकिन दोस्तों ये इनके लिए ही नहीं है, इन सभी murgiyon के लिए है। और मैंने यहाँ पर फेंक दिया है और ये सारी मुर्गियाँ खा रही हैं। आप मुर्गों की लड़ाई देख सकते हैं दोस्तों। ये दो मुर्गे, एक ब्लैक और वाइट, दोनों एक दूसरे से लड़ रहे थे, लेकिन जब हमने वीडियो बनाना स्टार्ट किया तो ये लड़ना ही बंद कर दिए। ऐसा क्यों हुआ ये हमको भी पता नहीं है। शायद ये लोग हमसे डरते हैं या फिर इनको ऐसा लगता होगा कि अगर हमारा वीडियो बन गया तो वायरल हो जाएगा और पब्लिक हमको देख लेगी, इसीलिए दोस्तों ये लड़ना बंद कर दिए। और जैसे ही हमने वीडियो बनाना स्टार्ट किया दोस्तों, आप देख सकते हैं इनका लड़ाई बिल्कुल ही बंद हो गया। और देख सकते हैं फिर वो बच्चे की मम्मी इनको भगा रही है। लेकिन दोस्तों ये गलत है, क्योंकि ये सबके लिए है तो सबको खाने देना चाहिए इसको। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना, मम्मी को बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा परवाह होती है। तो इसको भी बहुत ज़्यादा परवाह है और शायद ये हमको भी पास नहीं आने देगी, इसलिए हम दूर से ही वीडियो को शूट कर रहे हैं। और काफ़ी अच्छे तरीके से ये लोग आज खाना खा रहे हैं और बहुत ज़्यादा मज़ा भी आया होगा दोस्तों इन सभी को कि हमको आज बहुत ज़्यादा खाने को मिला ऐसा करके। आप अभी भी देख सकते हैं बहुत सारा दाना फैला हुआ है जो हमने फेंक कर रखा था इन सभी के लिए, और ये सभी खाना खा रही हैं।